Nakatiaganj Hazari के पास इंडिया हेल्पिंग यूथ के द्वारा बढ़ते हुए ठंड को लेकर बच्चों के बीच किया गया जूता और मोजा का वितरण। Nakatiaganj में I H Y पाठशाला में इतने ठंड में भी बच्चे बिना जूता या चप्पल पहने हुए नग्न पांव पढ़ने जा रहे थे, जो कि बच्चों के स्वास्थ्य के लिए शुभ संकेत नहीं है, क्योंकि अगर वो ठंड से बीमार हो जाएंगे तो पढ़ नहीं पाएंगे, जो कि हमारी संस्था को कतई स्वीकार नहीं है। इस पर इंडिया हेल्पिंग यूथ परिवार के तरफ से आज दिनांक पाँच जनवरी दो हज़ार बाईस को बच्चों के बीच जूता और मोजा का वितरण किया गया, ताकि बच्चे ठंड के मौसम में स्वस्थ रहें और पढ़ाई कर सकें। बच्चे जूता और मोजा पाकर बहुत उत्साहित हुए। बच्चों को इंडिया हेल्पिंग यूथ के सदस्यों ने ठंड से बचने और जूता एवं मोजा प्रतिदिन पहनने उनको ठंड से बचने के लिए प्रेरित किया और साथ ही साथ उन्हें अच्छे से पढ़ाई करने के लिए भी प्रेरित किया। भिखनाठोरी में पानी और बिजली का होगा समाधान। गौनाहा प्रखंड के भारत नेपाल सीमा के भिखनाठोरी में पेयजल, बिजली समेत विभिन्न समस्याओं को लेकर बी डी ओ और अंचलाधिकारी पहुंचे। गांव की समस्याओं का जायजा लिया, लोगों के साथ बैठक कर स्थिति से अवगत हुए। बी डी ओ अजय प्रकाश राय ने बताया कि भिखनाठोरी में पेयजल की नियमित आपूर्ति सबसे बड़ी समस्या है। इस संदर्भ में यहां के जनप्रतिनिधि और लोगों से बात की गई। जहां बिजली की भी समस्या है, इस संदर्भ में एक रिपोर्ट बनाकर जिला पदाधिकारी को भेजी जाएगी ताकि समस्याओं से जल्द निदान मिल सके।
शिकारपुर में जी पी डी पी के तहत ग्राम सभा का आयोजन। Nakatiaganj प्रखंड के शिकारपुर पंचायत में जी पी डी पी के तहत सभी नवनिर्वाचित जनप्रतिनिधियों के साथ ग्राम सभा का आयोजन किया गया। ग्राम सभा की अध्यक्षता पंचायत के नवनिर्वाचित मुखिया Rahul जायसवाल ने की। बैठक के दौरान पंचायत के विकास की गतिविधियों पर चर्चा की गई। अपने संबोधन में नवनिर्वाचित मुखिया ने सभी वार्ड सदस्यों को कहा कि आप अपने वार्ड में सभी जरूरी योजना जिससे वार्ड की जनता को लाभ हो उसकी एक सूची तैयार करें, जिसके आधार पर संबंधित अधिकारी से मिलकर उस योजना को आम जन तक पहुंचाया जाएगा। साथ ही दो हज़ार बाईस तेईस में पंचायत के विकास की योजना की कार्य योजना की तैयारी के लिए सभी नवनिर्वाचित जनप्रतिनिधियों को बताया गया। वहीं इस बैठक में नवनिर्वाचित जनप्रतिनिधियों ने शौचालय, नल जल, नाली गली के साथ शिक्षा व्यवस्था में सुधार लाने की बात कही। मौके पर सरपंच साकेत वर्मा, पंचायत सचिव मोहम्मद जलालुद्दीन, आवास सहायक अविनाश कुमार, कार्यपालक सहायक अविनाश कुमार समेत सभी वार्ड सदस्य व दर्जनों की संख्या में ग्रामीणों की मौजूदगी रही।